आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question में दिया हुआ है x,y,z क्या है, A.P. में है, ठीक है, और x square y square z square H P में है। तो अपने को बताना निम्न में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। x,y,z तीनों इक्वल होंगे या फिर ये जी पी में होंगे या इधर वन और इधर टू, ठीक है। सो अपने को निकालना है। तो x,y,z अगर A.P. में है तो इसका मतलब क्या होगा, मेरा टू वाई किसके इक्वल हो गया, एक्स प्लस जेड के इक्वेशन नंबर वन, और x square y square z square मेरे अगर H P में है तो इसका मतलब यहाँ से क्या निकाल सकता हूँ मैं, one two upon y square equal to one by x square plus one by z square, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, एक्स एक्स इंटू जेड का whole square x square plus z square equal to two upon y square, ठीक है। सो ये इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन वन में दोनों तरफ अगर होल स्क्वायर करता हूँ तो टू वाई का स्क्वायर फोर वाई स्क्वायर आ गया, इक्वल टू में मेरे पास क्या आ गया, x square plus z square plus two x z, ठीक है। सो इसका मतलब x square plus z square की जगह two y y square equal to four y square minus two x z upon x z का होल स्क्वायर ऐसे लिख सकता हूँ। सो ये आ जाएगा four y upon x z का होल स्क्वायर माइनस ये मेरे पास क्या होगा टू अपॉन एक्स जेड, ठीक है, equal to two upon y square. So या फिर अगर इसको ऐसे लिख सकता हूँ मैं, टू कॉमन ले लिया, one by x z plus one by y square equal to four times of y by x z का होल स्क्वायर, ठीक है। यानी यहाँ से कैंसिल आउट हो गया टू टाइम्स, सो मेरे पास आ गया half of one by x z plus one by y square equal to y square upon x z का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको अगर मैं एलसीएम लेता हूँ तो y square plus x z upon x z into y square, ठीक है, इक्वल टू में आ जाएगा y square upon x z का होल स्क्वायर। सो एक्स जेड से एक्स जेड कैंसिल आउट हो गया, यानी x z into y square plus x z equal to आ जाएगा y square two y to the power four, यानी एक्स यहाँ से ये मेरे पास क्या आ गया। अब इन्होंने बोला है कि पहला एक्स और वाई, x,y,z तीनों इक्वल होंगे, ठीक है। सो अगर तीनों इक्वल होंगे तो उसके लिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ये रिलेशन सही बैठना चाहिए, यानी x square एक्स में अगर कन्वर्ट कर दें सबको तो यहाँ से हो जाएगा, ये भी इधर क्या आ जाएगा, x square plus x square, so यानी टू एक्स की पावर फोर, और इधर से आर एच एस में भी टू एक्स की पावर फोर, यानी ये ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है, ऑप्शन वन। इसमें बोला है कि minus x by two y और जेड जी पी में, minus x by two y और जेड जी पी में, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, वाई स्क्वायर किसके इक्वल हो गया, minus x z by two के, यानी two y square equal to minus x z. तो यानी यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, y square plus x z, ठीक है, equal to minus y square. तो y square plus x z की जगह माइनस वाई स्क्वायर अगर रख दूँ तो ये x z into minus y square आ जाएगा, y square into y square, तो वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, तो मेरे पास y square plus x z की वैल्यू क्या आ गई, जीरो, ठीक है। और जो कि यहाँ से क्या है ये, इसमें y square plus x z की वैल्यू क्या दी हुई है, माइनस वाई स्क्वायर, ठीक है। सो इसका मतलब वाई स्क्वायर को यहाँ पे क्या होना पड़ेगा, जीरो होना पड़ेगा, ठीक है। सो इसका मतलब ये ऑप्शन भी करेक्ट हो सकता है, कैन बी ट्रू। अब इसमें बोला है कि एक्स बाई टू वाई और जेड जी पी में है, एक्स बाई टू वाई और जेड अगर जी पी में हुए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर यानी एक्स जेड बाई टू, सो इसका मतलब टू वाई स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, एक्स जेड के। सो एक्स जेड की जगह अगर मैं टू वाई स्क्वायर डालता हूँ, so two y square into y square plus two y square, ठीक है, ये कितना हो गया थ्री, यानी सिक्स वाई की पावर फोर, जो कि किसके इक्वल है, फोर वाई की पावर फोर के, यानी दैट इज नॉट ट्रू। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये ऑप्शन तो रॉन्ग हो गया। तो आंसर क्या हो गया इसमें, या तो इधर वन या इधर टू, ऑप्शन फोर करेक्ट हो गया।
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।